महुबा चिले के गौरहरी गाउं के विद्यूत फीडर में तैनात बिजली करमचारी ग्यारा हजार की लाइन में काम करते समय अचानक चालू हुई विद्यूत लाइन के चलते करेंट की चपेट में आकर गंभी रूप से जुलस गया साथी करमचारीं द्वारा गायल समवदा करमी को इलाज के लिए आनन फानन में एंबुलेंस की मदद से जुलास फताल में भरती करा गया जहां प्रारत में कुक्चार के बाद उसकी हालत चिंता जनक होने पर डॉक्टर ने जहांसी मेडिकल कॉलेज रफर कर दिया अब सवाल खड़ा होता है कि जब करमचारी शटडाउन लेकर विद्यूत पोल के उपर चड़कर काम कर रहा था तो सप्लाई कैसे और किसने चालू कर दी जिसकी लापरवाही के चलते करमचारी जिन्दगी और मौत के बीच जंगल रहा है यह गुड़ा पावर हाउस का मामला है और संभिदा इस्टाब द्वारा काम करने के दवरान यह हास्था हुआ है साइद पोल से नीचे गिरा है यह अब बांकी की सारी चीजे चेक कराई जा रही है कैसे हास्था हुआ क्या है अभी तो प्रात्मिक्ता इस बात की है कि पहल ही जा रही है क्या हुआ कैसे हुआ कौन दोसी है यह सारी चीजे निकले है अभी राज कुमार नाम के करमी को भी लेकर आये हैं कुछ लोग और करेंट है 11000 वोल्ट का करेंट लगा है और टीप बढ़न है काफी कम से कम 55% बढ़न है और यहां पर उसका इलाज किया जा रहा महोबा जिले में तेज रफतार कार और बाइक की भीषन भीरंत में बाइक सावार दो सगे भाई गंभी रूप से घायल हो गया घायलों को अस्थानिये लोगोद्वारा अम्बुलन्स की मदद से जिलास्पताल में भरती करा गया जहां प्रार्स में कुप्चार के बाद ए आप ये ले क्या हैं पेशेंट ये लोग वहां वाइक से दो लोग से और फॉर्विलर में एक्सिडेंट हो गया ता लड़की तीगाड़े रोड बे पड़े थे रागिरून एमकुरों का बोले भीया हेल्प कर दीजिए इनको लेच लिए महा था उन लोगों के सायोग से इनको हमें आम होवा अस्पताल में शिफ्ट कर रहे हैं किस यगे अक्सिडेंट वगा ही इग गवरा चौकी से फड़ा पहले ही हुगा इधर से महावा से जाने में गवरा चौकी स्थोड़ा पहले हैं किस बहान ने मारक पुजन ता रही है इधर से फॉर्विलर जा रहा इसको ने फट्किया जाएगा अभी इलाज बोन पर चलता है से साड़े आठ महीने तक रेटायर होने की अवधी समाप्त होने के बाद भी काम लिया गया और साड़े आठ महीने के बाद सेवा समाप्त होने की बात उन्हें अचानक से बताए गई और जब एनम ने अपने काम के पैसे मांगे तो विभाग कत्राने लगा और अब स्वास इस वह में कारेरत नहीं हूं, मेरा शड़याथ महिना के तंखाय रुका हुआ है जबकि ओवर्डुटी की हुआ हमसे तंखाय लिया गया, विये त्यूटी की इस कारण से आपका तंखाय रुका हुआ है और कैसा ओवर्डुटी है? उबर दिती है कि मेरा येज हो गया था, लेकिन सर्याथ महिना पहले ही हो गया था, मुझे कोई आदेश लिखी तो उसमें कोई आदेश नहीं मिला, मोखिक बोले एक दो बार, बोले कि हाँ आपका काम खतम हो चुका है, आप काम छोड़ देजा, मैंने बार बार मांगा कि नह उत्रपदेश के जनवधापूर के थाना बाबुगड शेतर के ग्राम बचलोत में अपने खेतों पर पानी लगाने गया किसान का श्रव उसकी ही ट्यूवल के पास के पास पड़ा मिला, घटना की सूचना जैसे ही पुलिस को मिली, पुलिस ने मौके पर पहुँचकर मृत मृतक के श्रव को कबजे में लेकर पोश्ट माटम के लिए भेज दिया है और जांच में जुट गई है, हाला कि मृतक के परिजनों ने मृतक के दो भतीजों पर हत्या का रोप लगा है, जिसकी एक तहरीर थाने में भी दी गई है, जिसके बाद पुलिस ने आरोपियों को हिरासत में लेकर पूछता आच कर रही है, हाला कि अगर परिजनों ने जो आरोप आरोपियों पर लगाए हैं और आरोप सही सिद्ध होते हैं, तो कहीं न कहीं किसान की हत्या प्रॉपर्टी विवाद को लेकर भी की गई हो, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। वितक के भाई ने वितक के दो सगे भतीजों को F.I.R. में नामजद किया है, भतीजों को हिरासत में लेकर पूस्ताच की जा रही है, डेंड़डी को पोस्ट मॉर्टम हेट तू मॉर्चरी भेज दिया गया है, सारी वैधा ने कारवाइं की जा रही है। जहासी में नाले पर अतिक्रमन कर बनाई गई पुलिस चौकी को तोरने के लिए पहुँची नगर निगम टीम के करमचारियों को हाकी वर्दी धारियों ने धहमका कर भगा दिया। इतना ही नहीं नगर निगम की सरकारी जेसी भी मशीन को भी पुलिस ने कबजे में ले लिया। अला करना पड़ता है। इसका जानकारी होने पर शेत्रीय पारखद ने नगर निगम के अधिकारियों ने अतिक्रमन को साफ की जाने का अनुरोध किया। इसी आधहार पर नगर निगम की टीम मौके पर गई थी , पुलिस कर्मियों ने बजाए नगर निगम के सहीयोग करने के पुलिस चौकी के आरे आजाने के कारण नगर निगम के कर्मचारियों को रोक दिया. अब जाके देख लीजिए यह मांगे हम लोगों की इमागे अठीकमा हटा दिया जैसा पानी निकलता है वैसा निकल यहां कोई पूरा कबर है जो नाला था उसको उपर आर्ची सी डली हुई है उसमें ना कोई करमचारी घुस पाता ना सफाई हो पाती है अज अधिक मस्तीम क नाला है उसके उपर आर्ची ने गेट लगा दिया कोई अंदर नहीं जा सकता है और यहां पर क्या बदाद है उसके प्रज़ेश को आना पर यह और्चा गेट चोकी शेतर में पुरानी चोकिये का एक खमरा बना हुआ है हमारा जिसके यहां की पार्षण है नगर निगम से टीम बुला करके और नाले के इसके बाद में हमारी चोकी पड़ती है और नगर निगम की टीम ने जैसी बीशेतर में बिहार के सुपाल जिले से मजदूरों को लेकर पंजाब जा रही बस शनिवार को यमुना एक्स्वेस्वे की रेलिंग तोर कर नीचे खेत में गिर गई बस में नब्बे मजदूर सवार थे बस की खिड़की से गिरे एक मजदूर का पैर पहिये के नीचे दब गया ग्रामेनों दोरा फसे मजदूर को निकाला गया करीबे गंडे बाद यमुना एक्स्वेस्वे की राहत टीम घटनास्थल पर पहुंची पुलिस ने अमुलन्स पुला कर घायल मजदूर को पचार के लिए भेज दिया बता दे कि कई मजदूर चोटिल हुए हैं चालक और पर चालक घटनास्थल पर बस छोड़ कर भाग खरे हो गए दिनेश्क मरसा कहां से वाप सिम्राही बजार जीला सिपोल आप कहां से कहां को जा रहे थे हैं यह का आप कहां से बैटे थे इस गाड़ी में सिम्राही बजार से आप जा रहे थे दो जाना क्या घटना हुई थी आपके साथ यह घटना ऐसे बस वहां से पलकी होने लाब डर्यवर्स हो गया क्या हुआ पता नहीं लगबक कितनी सवार आदमी इसमें सवार थे कि इस पहले में ऐसी नभबे सवारी ते नभबे सवारी तो अब कोई इंजर्ड हुआ है कि इसमें कोई हिची की चोट वहाँ आप कहां से बैठकर आ रहे थे आप इस बस्ठावा शूडिया क्या गटना हुए आपके साथ याश्य वास मुथरा जन्पत के वार्ड नमर छे के निवासियों के द्वारा आज पानी की समस्या को लेकर मुथरा डीग माल को जाम किया गया कौनों निवासियों के मताविक उन्हें पिछले कई दिनों से पानी नहीं मिल पा रहा है उनकी द्वारा रोप लगाए गये हैं कि गोवर्धन के चेर्मैन से शमशान भूमी को लेकर चल रही विवाद की वज़े से पानी बंद कर दिया गया है और ट्यूब विल पर कार्यत कर्मचारी जो कि उसी कलोनी का रहने वाला है उसको वहां से हटा दिया गया है जिसे पानी की भारी परिशानी जेलनी पर रही है कलोनी की रहने वाली महिलाएं खाली बरतन लेकर रोड पर बैट गई और एक दूसरे के हाथ में हाथ डालकर रोड को रोग दिया जाम लगने की सूचना मिलते ही नायब तहसलडार यो नगर पंचायत गोवर्धन समेथ गोवर्धन धाना द्यक्षर भारी पुलिस फोर्स के साथ मौके पर पहुँचे और लोगों को समझा बुझा कर बमुश्किल जाम को खुलवाया गया और पानी की विवस्था जल्द से जल्द करने का आश्वासन दिया कनोच के नगला दुर्गा गाओं में एक युवक्त की लाठी डंडों से पीट-पीट कर निर्मम हत्या कर दी गई बतादे की परिजनों ने युवक्त के दोस्तों पर हत्या के आरोप लगाए हैं प्रेम प्रसंग के चलते ही वक्त की हत्या की आश्रंका जताई जा रही है हत्या के मामले में एक आरोपी को पुलिस ने गिरफतार भी कर लिया है पुलिस मामले की जाच में जुट गई है प्रेम प्रसंग आरोपी के जीच में प्रिवार लेकर के था इसके अगया वह संबने के लेकर से इसमें आज एक कर वाई की जारी है आपको बता दे कि लोनी अशोक विहार को लोनी में विश्यस समुदाय की बीच रहने वाले परिवार की छोटी बच्ची ने दुकान दार पर छेर चार का रोप लगाया है पिरित परिवार के नुसार आरोपियों ने घर में घुसकर उन्हें धम की दी और मार पीट की है इसके बाद से पिरित परिवार दहशत में है वहीं पुलिस के अधिकारी भी कुछ भी बोलने से कतर आ रहे हैं कर दो लो क्लोनी की मामला है आप पर समय सुझा लेंगे तब पर बिना कुछ हुआ इस वाइए इस वाइने प्लीस का फोन किया बोले कि कोई नहीं मेरे बच्चे के आरोप चेड़ चार कर चुके थे लोग पहले यह लोग फीड चुके थे पहले भी पीटाई कर से क्या कहते ह वह बोलता नहीं कर दूंक कोई थोडी मौडी नहीं वही तोड़ी मौडी बात होग इस पईसे बगाने को क्या कारों है कि क्या मेरे बगाने का नेहां कर अलिट है हम मेरे अध मीरा बदाथे ठीक धिश्टा बच्चे के आ एपने घर बढार बोड़ा ऑपने आ हम अप में जाना सारे बच्चे नहीं आए पर उसने से दो है उसने मैसे को आने दे रहा है पढ़ाने के वह लब बागी से मतलब सामुदाइक भीबाद पहलाना चाहते हैं कि साथ जो घटना हुई थी क्या हुआ था क्या कौन था जिसने आपके साथ बत्तमी जी कि क्या कहा उसने आप से दुछ दुखानय वाले थे हैं उन्हाँ नहीं थे वह बत्तमी जी कि जम दूद ले ने आते हुए स्कुल जाती हूँ पर नों तो यह किया जब मैं दूद ले ने गई तो उन्हें हाथ पकड़कर मुझे गिरा दिया और बाल कोल दिया और पैसे ले लिए मेरे आपके साथ तो क्या था कुछ देते को चेहां और ये तो तो क्या होता है कि कभी मुझे हाथ पकड़ दो को देते हैं कर दो बाल खोल देते हैं और अग्या परसान हो फेरोटे-ज़़ घर पर आती हुँ जो मेरे पापा बोलते हैं कि मेरे बेटी को कुछ में परसान क्या करो जो भी कहना है मुझसे कहा करो तो वह नहीं मानते हैं अभी आपके साथ कभू इती सेट साथ विदी दो दिन परसो क्या हुआ था परसो यह हुआ था कि जा मैं दूद लेकर आई तो मेरे हाथ पकड़की गिरा दिया और किसने वह पैसे वापीस मांगे तो यह से बोला कि पैसे मैं नहीं दूँगा तिर बाप के बाप को भी नहीं दूँगा तुझे क्या दूँगा मैं फिरोजबात के गाउं जलालपूर में चुनावी रंजिश को लेकर जम कर फाइरिंग की गई जिसे लाके में हर कंप मचा हुआ है बता दे कि दर जनर राउंड फाइरिंग की सूचना के काफी देर तक पुलिस नहीं पहुँची पथरा और फाइरिंग की घटना के बाद अलाके में देशत का माहूल बना है यह घटना वीडियो में क्याध हो गई है दोनों पक्ष सपा और प्रसपा के समर्थ बता जा रहे हैं तो फाइरिंग उई है अपार जाएरिंग एक नहीं है कम सा कम 20-25 उपार जाएरिंग चली हाँ और से ही जालंग तो कोई मतवली नहीं था जालंग तो कुछ बाद में आयना जालंग किसी केगी साथी जी क्या गटना हुई है अपने मकांट बैठा हुआ था तो अचांड़क मुझे बोली का फादा बाज हुई तो यह लड़का है तो नरिंदगाउं का बो आगे भाई रहा था पीछे से मुल्तान और इसके लड़के गवी समंचा लेकर उसके रहं द्रहर तो रक्सना था कि मेरे घर न खुष जिए तो मैंने किया मेरे घर मोर जिसकिया तो मेरे घर मार मात बहुब बोलोब नहीं नहीं आने इत अधे अरोबासारे थेंके और थे बाज़ में अलग होई कि टनेंग होगे तंसे कम दस्वाब